उत्तर प्रदेश के महोबा चनपद में निसुलक नेतर सिविर का आयोजन किया गया सिविर में मौजूद चिकित सकों द्वारा 200 से अधिक लोगों का परिक्षन भी किया गया पनवाडी विकास खंड के खैरो का लगाओ में सद्गुरु सेवा संग द्वारा निसुलक नेतर परिक्षन सिविर का आयोजन किया गया ग्रामिर अंचल में लगाए गए इस कैंब में विसेशग्यों द्वारा 200 से अधिक व्यक्तियों की मुफ्त में जाच की गई जाच के दोरां 45 लोगों की आखों में मोतिया बीन की शिकायत पाई गई जिनने बैतर इराज के लिए चित्रकूट भेज दिया गया चित्रकूट धाम के द्वारा टीम भेजी गई थी और आज यहां विशाल नेतर शिविर का आयोजन किया गया जिसमें लगभग 200 लोगों के नेतर जाच हुए और उसमें 42 लोग आखे बनने के लिए चित्रकूट भेजे गए उन्हें के द्वारा चित्रकूट में जो हमारा जानकी कुंड में सद्गूर सेवा संग ट्रस्ट है उसके द्वारा बस भेजी गई थी डाक्टरों की टीम भेजी गई थी उन सब का परिक्षन किया गया और जितने लोग आखे बनने के लिए तयार थे उनको चित्रकूट बेजा गया बजरंग आश्रम ग्राम फिरोकला में जानकी कंड ट्रस्ट द्वारा विशाल नेक्ट परिक्षन सिविर का आज़न किया गया परिक्षन के उपरांत जिन लोगों की आखों में कमी पाई गई ये मौतियां बंद पाई पाया गया है उनको जानकी कुंड झाल